तीक है, सही मैं बात करते हूं शब्रेज जी ठीक हो ना? जी मैं ठीक हो महर की वज़े से परिशान शब्रेज जो कुछ महर के साथ हुआ है, वो नॉर्मल नहीं था वो निका के लिए तैयार नहीं थी अभी तुमने जल्द बाजी की है मैं तो आप सब के कहने पर अलाइना से शादी के लिए राजी हुआ था फिर अचानक मुझे पते चला कि महर की तलाक हो गुए मुझे लगा किसमत ने मुझे एक मौका दिया है मैं यह मौका में इस नहीं करना चाहता था क्योंकि अगर मैं अलाइना से शादी कर लेता तो मैं महर से कभी नजरे ना मिला पाता और सची बात है मैं खुश भी नहीं रह पाता उसके से तुमने बिल्कुल ठीक किया शबरेस तुमने अपनी महबब को ओन किया हाम मर्दों के तरह इसको अना का मसला नहीं बनाया कि महर शादी शुदा थी शबरेस तुम ये तो मानोगे ना कि महर की जिंदगी में जो मुश्किलात रही वो कहीं न कहीं तुम्हारी उज़ास से थी उसकी शादी फिर डिवोस और इसी दोरान उसकी फादर की डेथ ये सब असान लगता है तुम्हें एक लड़की के लिए अब उसे तो ऐसा ही लगेगा ना कि उसकी जिंदगी में जो भी परिशानिया आ रही है उसकी वज़ा तुम हो लेकिन आप तो जानती आँसा कुछ नहीं है मैं हमेशा से चाहता था कि महर मुरी हो जाए दूल से चाहता था मैं जो कुछ भी हुआ हमारी तरफ से बहुत गलती हुई है पहले तो आंटी रिष्टा लेके जान नहीं रही थी होच अप लेकर गई तो खेर महर बहुत मुश्किलात से गुजर कर तुम तक आई अगर उसे ऐसा लगता है कि यह सब तुम्हारी वज़र से हुआ है तो तुमें तुमें इसका इतमाद चीपना होगा शप्रेस मादी मैं महर की किसम खांगे कहता हूँ कि मैं मैं कुछ नहीं किया मतने इसे कोई बहुत बड़ी घलत फहमे है और बातें क्लियर करना चाहता हूँ वो सुंपी नहीं तुम्हें उसे थोड़ा टाइम देना होगा शप्रेस ठाकि वो इस इस नए रिष्टे को कुबूल कर सके अभी तुम जो भी कुछ करोगे न वो सब तुम्हेरे खिलाफ ही जाएगा कभी कभी खुछ फैसले पगदीर पर भी शोड़ देने चाहें महल बहुत अच्छी लड़की है वो यखीनन वक्त के साथ तुम पर भरोसा करना शुरू करते होगे चस्ट मूँ जी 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 मुँ सुद तुम्हेरे मुँँ मुँ जी जी वोड़की ही जी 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 एकको तुम्हेरे वाएगा